मैं इस्लामुद्दीन खान और आप देख रहे हैं Prahar Times. लोकसभा चुनाव 2019 के आखिरी चरणों में पश्चिम बंगाल में मंगलवार को kolkata में bjp अध्यक्ष अमित शाह के रोड शो के दौरान जमकर बवाल हुआ। भाजपा और पश्चिम बंगाल की टीएमसी समर्थकों के बीच मारपीट और आगजनी भी हुई। अमित शाह की रैली के दौरान विद्यासागर कॉलेज में से टीएमसी के कार्यकर्ताओं ने अमित शाह की रैली पर हमला कर दिया। रैली में शामिल bjp कार्यकर्ताओं की पिटाई कर आगजनी भी की। इस घटना के बाद bjp और अब mamata banerjee में जुबानी जंग तेज हो गई है। अमित शाह ने कहा है कि mamata banerjee ने हिंसा भड़काने का प्रयास किया है, मगर मैं सुरक्षित हूं।
इस प्रकार से भारतीय जनता पार्टी के रोड शो के अंदर कलकत्ता में जनसैलाब उमड़ा था। कलकत्ता का लगभग लगभग हर नागरिक रोड शो में था। आठ किलोमीटर तक कहीं पर भी पैर रखने की जगह नहीं थी। सारा रोड आठ किलोमीटर का जनता से भरा हुआ था। उससे फ्रस्ट्रेट होकर ममता दीदी की पार्टी तृणमूल कांग्रेस के गुंडों ने रोड शो पर हमला किया है। मेरे रथ से 200 मीटर दूर से ही कोई मेडिकल कॉलेज था, वहीं से हमले की शुरुआत हुई। आगजनी करने वाले पदार्थ फेंके गए और स्टैम्पेड कराने का प्रयास किया गया। मगर मैं बधाई दूंगा भारतीय जनता पार्टी के सभी कार्यकर्ताओं को, इसके बाद भी डेढ़ घंटे तक रोड शो चलता रहा और रोड शो अपनी जगह पर समाप्त होने की जगह पर जाकर समाप्त हुआ।
उधर mamata banerjee ने भी प्रतिक्रिया देते हुए शाह को गुंडा बताया है। ममता ने कहा कि अगर आप विद्यासागर तक हाथ ले जाते हैं तो मैं गुंडा के अलावा और क्या कहूं। साथ ही कहा कि मुझे आपकी विचारधारा से नफरत है। kolkata में bjp की रोड शो के दौरान हिंसा और आगजनी की घटना के बाद केंद्रीय मंत्री निर्मला सीतारमण और मुख्तार अब्बास नकवी सहित पार्टी के एक प्रतिनिधि मंडल चुनाव आयोग तक पहुंचा और राज्य में स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव सुनिश्चित करने के लिए हस्तक्षेप करने की मांग की है। तमाम खबरों को जानने के लिए देखते रहिए Prahar Times.